नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS20INDIA और मैं हूं आपके साथ नीता जोशी। इन दिनों भूमाफिया अपनी काली करतूतों को छिपाने, दबाने और अपने काले राज छुपाने को लेकर प्रदेश भर में पत्रकारों पर हमले करते नजर आ रहे हैं। बारां जिले के अंता में आईएफडब्ल्यूजे ब्लॉक अंता इकाई व पत्रकार संघ द्वारा नाहरगढ़ में पत्रकार जावेद खान के साथ गाली गलौच व मारने की धमकी देने के विरोध में उपखंड अधिकारी अंता रजत विजयवर्गीय को जिला कलेक्टर के नाम आरोपी पर उचित कार्यवाही करने को लेकर ज्ञापन सौंपा। पत्रकार घनश्याम दाधीच, सुरेंद्र नागर, मुकेश गोचर, उस्मान खान ने कहा कि जिले के पुलिस महकमे में इतना लचीलापन आ गया है कि भूमाफिया व असामाजिक तत्व खुलेआम अपनी गुंडागर्दी करते देखे जा सकते हैं और आमजन के साथ साथ लोकतंत्र के चौथे स्तंभ कहे जाने वाले पत्रकार को भी खुलेआम मारने की धमकियां दी जा रही है और पुलिस प्रशासन द्वारा ऐसे लोगों पर कार्यवाही नहीं कर इनको पनाह देने का काम किया जा रहा है। यह हालत इन दिनों बारां जिले के हो रहे हैं। यही वाकया नाहरगढ़ कस्बे में हुआ है। यहाँ के वरिष्ठ पत्रकार जावेद के साथ यहीं के भूमाफिया व असामाजिक तत्व गणेश गोस्वामी, जिस पर पूर्व में कई मुकदमे दर्ज हैं, द्वारा जान से मारने की धमकी दी गई और गाली गलौज की गई। इसकी शिकायत नाहरगढ़ थाने में दर्ज कराई गई तो पुलिस प्रशासन द्वारा उक्त आरोपी के खिलाफ कार्यवाही करने की जगह पत्रकार के ऊपर मुकदमे दर्ज कर धमकाया गया, जिससे पत्रकार जगत में रोष व्याप्त है। जब पत्रकार खुद सुरक्षित नहीं है तो ऐसे में कलम से अपराधियों को उजागर करके सबके सामने लाएगा। पत्रकार का काम लिखना है और फिर वह खबर पक्ष में हो या विरोध में, अगर ऐसे धमकियां दी जाएगी तो पत्रकारिता का हनन होगा। इसको लेकर मंगलवार को अंता आईएफडब्ल्यूजे व पत्रकार संघ द्वारा आरोपी के खिलाफ सख्त कार्यवाही करते हुए सजा देने की बात कही और अगर कार्यवाही नहीं होती है तो पत्रकार उग्र प्रदर्शन करने को मजबूर होंगे और पत्रकारों को सहयोग करने के लिए भी अपील की गई। संवाददाता घनश्याम दाधीच की रिपोर्ट।